पचास परसेंट घरों में देखा जाता है क्या कि आपका अगर छत की ढलाई हो गई और इसके ऊपर अब आपको जैसे अपना फिर ऊपर फ्लोर नहीं बनाना है, यानी और आपको छत नहीं करानी है और कमरे ऊपर नहीं बनाने हैं, यानी ये लास्ट आपका छत था। तो जो नीचे से पिलर आपका आया हुआ है, पिलर का सरिया, वो आप उसके इस छत के ऊपर भी आप निकाल देते हैं। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे सरिया निकाल के छोड़ दिया गया है। अब वो फ्यूचर में कभी बनेगा तो बनेगा, ठीक है। और हो सकता है कि मतलब अभी आपको कोई बनाने का प्लान नहीं है, यहाँ पे आपका छत ख़त्म था। तो फिर ये जो लास्ट में हम पिलर का जो सरिया अपने छत पे निकाल के छोड़ देते हैं, ये दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आपके लिए काफ़ी नुकसानदायक हो सकता है, आपके घर के लिए, आपके ये छत के लिए। और यहाँ पे क्या है कि अगर आप सिर्फ ये सिंपल सा ऐसे ये जो सरिया है ये निकाल के छोड़ देते हैं तो ये क्या होगा कि धीरे धीरे वहाँ पे इस सरिया से जंग लगेगा, सरिया में जंग लगेगा और सरिया के किनारे किनारे वो धीरे धीरे वो पूरा नीचे तक हमारा ये कॉलम गया हुआ है तो हमारे ये स्लैब में जाएगा, नीचे हमारे कॉलम में जाएगा। तो वो क्या होगा कि हमारे कंक्रीट को ख़राब कर देगा, कंक्रीट को डैमेज कर देगा, कमज़ोर हो जाएगा हमारा छत, हमारा कॉलम। तो वहाँ पे फिर सही तरीका क्या है कि अगर हमें मान लीजिए अब इसके ऊपर अपना मकान नहीं बनाना है और कॉलम जो हम नीचे से ला रहे हैं तो हमें उसको छत के साथ उसको कैसे ख़त्म करना है। या तो हम छत के ऊपर निकाल दें और फिर उस पर हम जो dummy column होते हैं, जैसे मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको, बहुत सारे ये छत पे आपको छोटे-छोटे तीन-तीन फीट के कॉलम दिखाई दे रहे हैं, तो इसे हम dummy column बोलते हैं। वो आप इसको बहुत सारे यूज में ले सकते हैं, जैसे टेबल के शेप में आप यूज कर सकते हैं, अपने बैठने के लिए छत पे बना सकते हैं। लेकिन बहुत लोग कहते हैं कि हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, इससे हमें बिल्कुल एकदम अपना जो छत है बिल्कुल क्लियर चाहिए, उस पर ये बीच बीच में छोटे-छोटे कॉलम डिस्टर्ब कर रहा है। तो फिर वहाँ पे आप क्या कीजिएगा, उस सरिया को काट दीजिएगा ऊपर से। अगर आप छोड़े रहेंगे तो अब आपके पास यही ऑप्शन है कि अब इसको काटना पड़ेगा। तो काटिएगा तो भी वो सरिया तो आपके छत के ऊपर से ही कटेगा, चाहे छत आप खोद के तो काटिएगा नहीं, तो वहाँ से भी वो जंग लगेगा, तो धीरे धीरे वो जंग नीचे हमारे छत में जाएगा तो छत कमज़ोर होगा। तो फिर उसका सही तरीका क्या है, क्या उसको कैसे काटना है, उसको कैसे कॉलम को ख़त्म करना है, ये इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जैसे देखिए, सबसे पहला आपको अपना देखना है कि अगर आपका बिल्कुल फाइनल है कि अब इसके ऊपर आपको और पिलर नहीं उठाने हैं और, और छत नहीं करना है, यानी यहाँ पे आपको छत को ख़त्म करना है, तो फिर आपको करना क्या है कि नीचे से जो पिलर आप उठा रहे हैं तो आपको फाइनल लेके चले कि कहाँ पे आपका स्लैब का एंड पॉइंट आ रहा है। उस एंड पॉइंट से आपको दो से तीन इंच नीचे जहाँ तक आप छत का सरिया बांधते हैं वहीं पे आपको इस जो पिलर का सरिया है इसको मोड़ देना है छत में। छत में आप सीधा साइड साइड में आप देख रहे हैं कि मोड़ दिया गया है। और ये कितना कम से कम मोड़ेंगे, आपको कम से कम एक से डेढ़ फीट यानी 300 से 450 एम एम इसके लंबाई होना चाहिए। जो एलडी बन रहा है, जो मोड़ा जा रहा है सरिया डेवलपमेंट लेंथ, ये, ये तीन, तीन सौ से चार सौ पचास एम एम तक ये मुड़ना चाहिए। और आपके छत का जो सरिया है उसके साथ ये आप डबल बाइंडिंग वायर से बांध दीजिए। अब उससे फ़ायदा क्या होगा कि देखिए, अगर घर में किसी तरीके का अर्थक्वेक आता है या कोई फोर्स लगता है तो ये क्या होगा कि ये कॉलम का जो सरिया है, अगर आप सीधा सीधा अगर काट, अगर सिर्फ काट के छोड़ देते हैं, आप मोड़ेंगे नहीं, तो वो वहाँ से अगर अर्थक्वेक वगैरह आता है तो वो स्लिप हो सकता है, वो नीचे निकल सकता है। वहीं आप मोड़ देंगे और अपने छत के सरिया के साथ बाँध देंगे तो बहुत अच्छा बॉन्डिंग बना लेगा और वो एक दूसरे के साथ फंस जाएगा छत के सरिया के साथ। तो जो और ये लोड को भी अच्छे से ट्रांसफ़र करेगा आपके छत के लोड का कॉलम पे, तो ये फ़ायदा होता है। तो आप इस तरीके से मोड़ सकते हैं। दूसरी बात अब ये होती है कि जैसे मान लीजिए कि इन फ्यूचर आगे चल के, जैसे आपका अभी जितना ज़रूरत है आप एक मंजिल का मकान बनाएं, अब आप इसके ऊपर नहीं बनाना चाहते हैं, लेकिन फिर आप सोच रहे हैं कि हो सकता है दस साल पंद्रह साल के बाद परिवार बड़ा हो, ज़रूरत पड़े तो इसके ऊपर हम और एक फ्लोर बना लेंगे। तो आप क्या करते हैं, उसके लिए अपने छत के ऊपर पिलर का सरिया निकाल के दो फीट का तीन फीट का छोड़ देते हैं। तो अगर आप वो ऐसे ही छोड़ दीजिएगा तो वो तो बहुत नुकसानदायक है। जैसे मैं बताया कि वो उसमें जंग लगेगा तो आपका जो छत का कंक्रीट है, आपका पिलर है, वो घर कमज़ोर होगा, वो कमज़ोर होगी। तो वहाँ पे करना क्या है कि आप या तो छोटे-छोटे कॉलम जो है वो बनाते हैं, dummy column बनाते हैं, जैसा मैं आपको बताया। और ये बिल्कुल जैसे हमारा छत मजबूत बनाया जाता है, कॉलम मजबूत बनाया जाता है, वैसे नहीं बनाए जाते हैं, ये थोड़ा कमज़ोर मसाले के बनाए जाते हैं। जैसे छत आप एम ट्वेंटी या एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड के मसाले से बनाते हैं, तो ये जो है आप एम टेन या एम फिफ्टीन ग्रेड का मसाला यूज करके बना सकते हैं, क्योंकि ये बाद में इसे तोड़ना होता है और तोड़ के फिर आपको ऊपर कॉलम को बढ़ाना होता है, तो आप उसमें लैपिंग करते हैं सरिया का, फिर ऊपर अपना कॉलम उठा लेते हैं। अब ये जो dummy column है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, बहुत सारे आपको दिख रहे हैं। अभी आप इसका कोई आपको इरादा नहीं है तो आप इस पे छोटे-छोटे टेबल का शेप दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं राउंड कलर का, ये टेबल का शेप जहाँ जहाँ हमारा कॉलम आया है वहाँ पे दिया गया है। और ये छत पे आपको अलग थोड़ा बहुत ग्रास यहाँ पे साइड साइड में लगा दिया जाएगा तो अलग लुक देगा। आप वो छत को अपने गार्डन के तौर पे यूज कर सकते हैं बैठने उठने के लिए। तो ये इस तरीके से कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि फिर उसमें उस dummy column में भी आप जो सीधा सीधा नीचे से सरिया आया है कॉलम का, क्या वैसे ही उसको ढाल देंगे? तो नहीं, बिल्कुल वैसे नहीं डालना है। आपको करना क्या है, वहाँ पे आपको करना क्या है कि जो ऊपर का जो स्टील है हमारा, स्टील को क्या करना है, मोड़ना है। सबको एक दूसरे के आ, सामने सामने मोड़ना है। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे फ़ोटो में मैं दिखा रहा हूँ कि ये सीधा स्टील है। अब इसको यहाँ पे क्या है, ऊपर से कम से कम छः से आठ इंच इसका जो डेवलपमेंट लेंथ है, यानी एक फीट के करीब करीबन जैसे मैं बताया तीन सौ एम एम से लेके चार सौ पचास एम एम, यानी कि आपका एक से डेढ़ फीट जो सरिया है कॉलम का, वो आप मोड़ दीजिए। आप एक दूसरे की तरफ मोड़ के और आपस में उसको बांध दीजिए, ठीक है। और तब जाके आप इसकी कास्टिंग कीजिए। तो ये क्या होगा कि आप इसको कितना भी दिन छोड़ दीजिए ऐसे ढलाई करके, तो अगर ये कोई भी दिक्कत होता है तो ये पिलर आपका फेल नहीं होगा, वो वहाँ से नीचे स्लिप नहीं करेगा, अर्थक्वेक वगैरह का फोर्स आता है तो। ये याद रखना है आपको कि कभी भी आपको जो कॉलम का सरिया है, ऐसा नहीं है कि सीधा आपका कॉलम आया और छत के लेवल में जहाँ छत का सरिया बन रहा है वहीं काट दिए।
ऐसा गलती पहला नहीं करना है। वहाँ पे आपको छत के सरिये के साथ अगर आपका पहले से इरादा है कि ऊपर नहीं ले जाना है, फ्यूचर में नहीं बनाना है, तो आप वहाँ पे क्या कीजिए कि कम से कम छत के लेवल से, छत का जहाँ सरिया है उससे एक से डेढ़ फीट और लंबा सरिया रखें और उसको छत के सरिया के साथ मोड़ के और उसमें आपस में बांध दें। एक तो ये, दूसरा चीज़ ये आपको करना है कि जब मान लीजिए कि आपने, आपसे ये गलती हो गई या आप फ्यूचर का सोच रहे हैं और आप छत डाल दिए और उसके ऊपर स्टील निकाल दिए, तो ऐसा नहीं है कि छत के ऊपर अब उस स्टील को काट के और ऊपर से प्लास्टर करा दिए छत का, वो भी नहीं करना है। वहाँ से प्लास्टर के नीचे से पानी जाएगा तो आपका जहाँ जहाँ सरिया कटा था वहाँ से वो जंग लगेगा, आपके छत में घुसेगा, कंक्रीट में घुसेगा। तो आपको करना क्या है कि आप वहाँ पे जो छोटे छोटे पिलर होते हैं कॉलम, वो आप डाल लीजिए। लेकिन वो आपको डालने से पहले आपको क्या करना है, जितने भी कॉलम के सरिये थे वो अगर तीन फीट का ऊपर आपने सरिया छोड़ा है तो दो दो फीट सीधा रखें और ऊपर का एक फीट का जो हिस्सा है वो आपस में मोड़ के और जितने भी हमारे कॉलम के सरिये हैं उसको आपस में बांध दीजिए। उसमें जो हमारा रिंग होता है, स्टीरअप होता है, वो भी उसमें डाल दीजिए। तब उसके बाद आप उसके छोटे छोटे कॉलम की ढलाई कर लीजिए, या तो आप उसको बैठने के या टेबल वगैरह के यूज में ले सकते हैं।